हेलो, हाय बजा पार्टी। तो फाइनली आपका बोर्ड का एग्जाम हो गया समाप्त। एंड जब मैंने स्ट्रेटजी वीडियो बनाया था Geography के लिए, नॉट Geography, जब मैंने History के लिए स्ट्रेटजी बनाई थी, at that time I told you one sentence, that is अंत भला तो सब भला। ओके, इसका मतलब मेरा कहना बस ये था कि आपका अगर लास्ट का पेपर अच्छा चला गया ना तो भाई मजा आ जाएगा, ठीक है। अब सच में अभी जो भी बच्चे इस क्लास में हैं, I want each and every one कि प्लीज एक बार चैट में बताओ कि कैसा गया आपका पेपर। मुझे तो पता चल गया है कि क्वेश्चन पेपर कैसा आया है एंड आपको मेरी स्माइल से पता चल रहा होगा कि कितना कैसा आया है पेपर। तो एक बार प्लीज चैट में I want कि आप सभी बच्चे बता दो कैसा गया आपका पेपर। I want कि सबसे पहले आप एक बार फीडबैक दे दो, चलो जल्दी जल्दी। एंड फीडबैक के साथ साथ अपना एक फेवरेट इमोजी भी ऐड करना, ठीक है, फेवरेट इमोजी भी ऐड करना। चलो एवरीवन, ईच एंड एवरीवन, जितने भी बच्चे क्लास में हैं, I want each and everyone. बहुत अच्छा ही नहीं लिखना है, अच्छा ही नहीं लिखना है, I want emoji, emoji भी चाहिए, क्योंकि अपने को ना ऐसा इमोजी दिखता है ना तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है देख करके। बहुत मस्त गया एकदम पेपर, मस्त गया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आउट ऑफ, अरे वाह। देखो फेवरेट इमोजी के साथ जो आप लिख रहे हो ना, इसका मजा कुछ और ही है, ठीक है। एंड मैं ना सच में इसका एक स्नैप बना रही हूँ, जो आप लिख रहे हो ना, एक स्नैप तो बनता है भाई, एक स्नैप इतने मेहनत के बाद तो बनता है। चलो तो दैट्स सुपर्ब। चलो एक बार फेवरेट इमोजी के साथ अपना अपना लिख दो एक बार। I want every each and every one. देख लो सच में मैं स्नैप बना रही हूँ, तो एक बार अपना फटाफट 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 से रिप्लाई दे दो। ये हुई ना बात। चलो जी, तो फटाफट से जितने भी बच्चे अभी क्लास में लाइक बटन हिट करो, लाइक बटन हिट करो, ठीक है। अब हम पेपर डिस्कशन करने वाले हैं। एंड जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था अंत भला तो सब भला, एंड ये यहाँ पे दिख रहा है कि आपका पेपर बहुत अच्छा गया है, बहुत अच्छा। मुझे जब पेपर ऑलमोस्ट 115 में मिल गया एंड कॉल पे कॉल आ रहा है ये बोलने के लिए मैम आउट ऑफ लिख के आया है, आउट ऑफ, ठीक है, एकदम 40 में से 60 लिख के आया हूँ।
चलो बहुत, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि आपका पेपर बहुत अच्छा गया। एंड सबसे मस्त बात पता है क्या है, जितना बताया ना उतना पूरा का पूरा आया। मतलब 98%, 98% मैं बता रही हूँ, 2% बस क्वेश्चन चेंज हो चुका है। चेंज इन द सेंस कि वर्ड बस उसके अब बदल चुके हैं, ठीक है, जो फॉर्मेशन है सेंटेंस का बस वो बदला है, बाकी 98% बिल्कुल एक्यूरेट है। जो हमने कल शाम में प्रैक्टिस की थी क्वेश्चन की और आज सुबह जो एमसीक्यू किया था, इससे तो बिल्कुल वैसे का वैसे आया है, वैसे का वैसे, ठीक है। और वो जो 2% है ना, वो 2% में जैसे मैं आपको बताऊंगी, एक क्वेश्चन है जहां पे थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, बट हमने वो टॉपिक तो पढ़ ही लिया था। चलो तो एक बार क्वेश्चन को let's discuss it and please it's an request to everyone कि प्लीज एक बार लाइक बटन हिट कर दो, एक बार लाइक बटन हिट कर दो, ठीक है, क्योंकि आपको जितना अच्छा लग रहा है पेपर लिख करके ना, मुझे उतना अच्छा लगा कि मैंने पढ़ाया आप लोगों को एंड आया उतना, ठीक है। आपसे ज्यादा ना मुझे डर था, सच बता रही हूँ, आपको जितना डर होगा ना उससे ज्यादा मुझे डर था कि कैसा आएगा पेपर, कैसा आएगा पेपर। जितने एक स्टूडेंट को डर होता है उतना एक टीचर को भी होता है, क्योंकि टीचर ये जानता है कि मैंने पढ़ाया तो है मगर पे, पेपर कैसा आएगा, मेरे बच्चों का रिएक्शन क्या होगा, ओके, रिएक्शन क्या होगा। एंड एक बच्चा तो बोला कि मैम मैं तो इतना डरा हुआ था कि मैं पूरी रात बैठ के पढ़ रहा था, बट पेपर तो हलवा आया, ठीक है। चलो तो let's discuss the paper and let's see कि कित-, कैसा गया है हमारा, अ, पेपर, ठीक है, कैसा रहा हमारा आज का पेपर। सबसे पहला क्वेश्चन जो है इतना इजी है कि भाई एक बार देखते ही ना सबको मन में आया होगा, ओहो थैंक यू भगवान जी इतना अच्छा पेपर देने के लिए। चलो फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct alternative and complete the sentence. So first question is, in the swampy areas of Pantanal dash are found. क्या फाउंड हुआ है भाई? ह्यूज एनाकोंडा फाउंड हुआ है, ह्यूज एनाकोंडा यहाँ पे फाउंड हुआ है। एंड एक बार मुझे ये सेशन को प्लीज शेयर भी कर देने दो। चलो एक मिनट, चलो जी एक मिनट रुक जाओ।
Okay, so चलो अब डिस्कस करते हैं, ठीक है, अब हम डिस्कस करते हैं, अब no disturbance. Very good, very good. Okay, first question है, in the swampy areas of the Pantanal dash are found. कौन सा एनिमल फाउंड होता है भाई? तो एनाकोंडा फाउंड होता है। Next, on the distribution of the population dash factor affect. कौन सा फैक्टर अफेक्ट करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन के लिए? फिजियोग्राफिक, सेक्स रेशियो, लिटरेसी या लाइफ एक्सपेक्टेंसी? बिल्कुल सही, फिजियोग्राफी, बिल्कुल सही, दैट इज फिजियोग्राफी। चलिए next, most common method of transportation in Brazil is dash, airway, waterway, roadway, railway. Of course सबसे ज्यादा कॉमन ट्रांसपोर्ट क्या, ट्रांसपोर्टेशन ब्राजील में क्या था? तो भाई रोडवे था, रोडवे, बिल्कुल सही। Next, we should carry dash for a field visit to collect information. हम अगर फील्ड विजिट पे जाते हैं तो भाई क्या कैरी करके सबसे पहले जाना चाहिए? तो बिल्कुल सही, दैट इज दी चेयर नहीं, ब्लैक बोर्ड नहीं, वाटर बॉटल नहीं, पहले क्वेश्चनरी बनाओ कि जिस काम से जा रहे हो वो काम आप क्या करने जा रहे हो, वो क्वेश्चन एक बनाओ, ठीक है। सो ये रहा आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो यहाँ पे चार मार्क्स तो अपना ही है, बिल्कुल सिंपल सिंपल ऑब्जेक्टिव दिया था। चलो नेक्स्ट आते हैं, एंड ये सारे ऑब्जेक्टिव हमने आज सुबह ही डिस्कस किया है, सुबह के सेशन में ही हमने डिस्कस किया है। चलो next question, choose the odd man out. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है कोस्टल एरियाज इन ब्राजील, ये इसमें से कौन से कोस्टल एरियाज में आते हैं? तो Rio de Janeiro coastal area में आता है, पैरानिबा कोस्टल एरिया में, एमेपा कोस्टल एरिया में, आर्क कोस्टल एरिया में आ, नहीं आता है। तो करेक्ट आंसर क्या है? आर्क। एक बार जरा सा आ, ये देख लो, एक बार हम क्यों ना इसको चैप्टर पे देख लेते हैं, ठीक है। ये देखो, एक बार हम अपने चैप्टर्स पे देखते हैं। ये देखो पारनिबा अगर हम कहने के लिए जाए, एमेपा यहाँ पे है, आ, फिर उसके बाद रियो दे जेनेरियो ये भी कोस्टल एरिया में आता है। फिर उसके बाद क्या था भाई ऑप्शन और क्या था, दैट इज पर, पारनिबा, ठीक है, ये भी आपका कोस्टल एरिया में आता है। आर्क अगर हम बात करने जाए तो आर्क लाई होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे कोस्टल एरिया है क्या? कोस्टल एरिया है क्या? बिल्कुल नहीं है, यहाँ पे कोस्टल एरिया नहीं है। So find the odd man out में सबसे पहला जो आपका ऑड मैन आउट है that is the arc, that is arc, ठीक है। Next question, region with the high very high rainfall in India. कौन सा रीजन है जिसमें सबसे ज्यादा बारिश होता है? वेस्टर्न घाट ऑफ ब्राजील या फिर वेस्टर्न घाट या फिर मेघालय प्लेट्यू या फिर अरुणाचल प्रदेश। खुशी की बात यह है कि ये वेस्टर्न घाट, मेघालय प्लेट्यू और अरुणाचल प्रदेश में खूब जोरदार बारिश होती है, लेकिन जो वेस्टर्न पार्ट राजस्थान का है वहां पे बारिश कम होती है। तो that's why odd man out क्या है, वो है अपना find the western Ghat of the Rajasthan, western Ghat of the Rajasthan. Very good. चलो नेक्स्ट हम आते हैं दैट इज क्वेश्चन नंबर थ्री पे, ट्रिब्यूटरी ऑफ रिवर रेनफॉल।
River Amazon, Amazon river का ट्रिब्यूटरी कौन सा है? आ, पारू रिवर, पारुस रिवर, पराना रिवर, जरुकी रिवर। सो इसका जो ऑडमैन आउट है दैट इज दी, आ, पराना रिवर। एक बार चलो देख लेते हैं प्रूफ के साथ भाई कि हाँ सच में है या नहीं है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे रिवर में अगर हम आएंगे रिवर वाले मैप में, तो यहाँ पे अगर हम देखने के लिए जाए तो पराना यहाँ पे लाई होता है। यहाँ पे अमेज़न रिवर है क्या? नहीं, बट यहाँ पे अमेज़न रिवर का माउथ पे आप अगर देखोगे तो दैट इज, uh, जुरुइको यहाँ पे लाई होता है, पारू यहाँ पे लाई होता है, फिर आप अगर देखोगे पारुस रिवर यहाँ पे लाई होता है। ये सब कहाँ कौन से माउथ पे मिलता है? तो अमेज़न माउथ पे। बट यहाँ पे है क्या पराना में? नहीं, पराना कहाँ पे है? साउथ, साउथर्न पार्ट में है। So find the odd man out में ऑड मैन आउट कौन सा है? So Parana river odd man out है, ठीक है, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Animal found in the peninsula region of India. कौन सा एनिमल फाउंड होता है आपके पेनिनसुलर रीजन ऑफ इंडिया में? तो Indian bison of course find होता है, डियर बिल्कुल, एंटी एंटीपोल्स बिल्कुल, याक्स फाउंड होता है क्या? तो नहीं, तो yaks is the, yaks is the find the odd man out में, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका, अब मजे की बात यह है कि भाई शॉर्ट नोट में इतना सिंपल शॉर्ट नोट दिया था जो हमने ऑलरेडी इस क्वेश्चन का क्वेश्चन को देखा था एंड आई टोल्ड यू कि इसको जरूर करके जाना। So this is the short note, any two आपको करना था। रिट्रीटिंग मानसून, इसको थोड़ा सा जो मानसून होता है, ये जो रिट्रीट होता है, बस इसको अलग से पूछ लिया गया है, ठीक है। इसका क्वेश्चन बस अलग दे दिया गया, वरना ये अक्सर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन में आता है। बाकी आप अगर देखोगे डेसिक्यूस फॉरेस्ट और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ ब्राजील, ये तो भाई सेम डिट्टो वैसे ही क्वेश्चन आए हैं। तो यहाँ पे भी जो पढ़ के गए होंगे ना, मुझे लगता है बहुत सारे स्टूडेंट है, मैक्स टू मैक्स स्टूडेंट ने आउट ऑफ मार्क्स स्कोर करने वाले हैं, इतना पेपर इजी था। चलो नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर के ए में। एक मजे की बात बोलूं क्या? मजे की बात, कल के सेशन को ना ओपन करके देखना, जो रात में मैंने सेशन लिया है उसको एक बार ओपन करके देखना। एक बच्चे ने क्लास में पूछा था मैम आपको क्या लगता है कौन सा क्वेश्चन आने का चांसेस है, एंड मैंने बोला था ब्राजील को ना जरूर करके जाना, ब्राजील ना सबसे ऊपर है, ठीक है। इस बार ब्राजील को हाईलाइट किया गया है, ब्राजील को जरूर करके जाना, ठीक है। तो यहां पे आप अगर देखोगे, यहां पे आप अगर देखोगे तो ब्राजील जो है पूछा गया था, ब्राजील जो है पूछा गया था। ऑल्सो आज सुबह के क्लास में एक बच्चे ने बोला था मैम ग्राफ और मैप का ना एक बार बता दो। मैंने उस टाइम में बोला था ब्राजील को जरूर करके जाना, जरूर। और पता है ब्राजील से ना इतना सिंपल क्वेश्चन पूछा है, इतना सिंपल क्वेश्चन भाई। Highest peak of Brazil Pico de Neblina. Sao Francisco river के बारे में पूछ लिया गया, मराजो आइलैंड के बारे में पूछ लिया गया, एमोपस इक्वेटर कैपिटल ऑफ ब्राजील के बारे में पूछ लिया गया। चलो एक बार मैप पे भी थोड़ा सा ध्यान देते हैं। जो साउ फ्रांसिस्को रिवर है वो तो ये वाला है, यहां से रिवर क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है एंड अटलांटिक ओशियन में जा रहा है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट जो बाकी रिमेनिंग है उस पे, यहाँ पे देख लीजिए एमेपस रिवर, एमेपस तो यहाँ पे है, राइट। उसके बाद आपका आता है पिको दी बनाना, यहाँ पे 3014 मीटर है, ठीक है। फिर आता है आपका ब्राजील का कैपिटल ब्रासिला, तो यहाँ पे लाए होता है। मराजो रिवर यहाँ, मराजो आइलैंड यहाँ पे लाए होता है। सो इतना सिंपल सा आउटलाइन पूछ लिया गया है। पता है बाकी हर एक साल के कंपैरिजन अगर हम करें तो इस साल का ना सबसे आसान पूछा है आउटलाइन, सबसे आसान पूछा है आउटलाइन। कोई भी एक ऐसा नहीं था ना जिसमें से लग रहा था ये अलग है, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ ये इक्वेटर जीरो डिग्री पे लाए होता है तो भाई जीरो डिग्री यहां से जा रहा है। फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न अगर हम देखने के लिए जाए तो 23 डिग्री 30 इंच दैट इज यहां से इधर इधर लाए हो रहा है। तो इतना आसान क्वेश्चन, मजा आ गया। चलो नेक्स्ट हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बारी। यहाँ पे दिया गया observe the observe the map and answer the following question, any four करना है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे दे दिया गया था India national highways and major ports का मैप और उसके क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है what is the title and subtitle of the map. तो सबसे पहले टाइटल ये है कि ये इंडियन इंडिया इंडिया का मैप है और सब टाइटल ये है national highway and major ports. दूसरा question, which part has more density of roadways, कौन से पार्ट में मोर डेंसिटी है रोडवेज का? तो आ, कौन से पार्ट में, that is the north east part में ज्यादा है रोड का, ठीक है, एंड ईस्टर्न पार्ट में ज्यादा है, north east and eastern part में ज्यादा है। फिर आता है name the two part of the western coast, कोई भी वेस्टर्न कोस्ट का दो नाम बता दो वेस्टर्न कोस्ट में, तो आप कोई भी पोर्ट का नाम बता सकते हो। मुंबई पोर्ट वेस्टर्न कोस्ट में आता है, फिर उसका कोचीन वेस्टर्न पोर्ट में आता है, तो आप कोई भी इनमें से लिख सकते हो। फिर आता है name the highways that connects the Porbandar and Silchar, कौन सा हाईवे है जो पोरबंदर और सिलचार को कनेक्ट करता है, that is east and west highway. Name the island near the Kolkata, Kolkata के पास कौन सा आइलैंड फाउंड हुआ है, कोलकाता के पास कौन सा आइलैंड फाउंड हुआ है? तो कोलकाता के पास जो आइलैंड फाउंड हुआ है that is New Morro Island, New Morro Island, ठीक है। सो ये इतना सिंपल सा क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, गिव द ज्योग्राफिकल रीजन। ये तो एक्सरसाइज का क्वेश्चन है भाई, ये तो एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। कल जो हमने जितने भी क्लासेस लिए थे वन, आ, जिसमें हमने क्वेश्चन आंसर डिस्कस किया था, उन सब में ये क्वेश्चन बताया गया था। पहला question, vegetation is scarce in the high altitude of Himalayas. दूसरा, tropical cyclones occur nearly in, rarely in Brazil. तीसरा, सेटलमेंट जो स्पार्स होता है जैसे ही अमेज़न रिवर की तरफ हम मूव करते हैं। Fourth is fishing plays an important role in economy of India. अब इससे आसान और आपको क्या चाहिए भाई, इतना आसान पेपर। सिक्स का ए अगर हम देखने के लिए जाए तो यहाँ पे ट्रेंड ऑफ, uh, uh, दिया गया है इंडिया के बारे में, ये भी आपको ऑलरेडी टेक्स्ट बुक में है। फिर से ही क्वेश्चन रिलेटेड है, what are the percentage of urbanisation in the 1961। 1961 में कितना था तो 18.0%। In which decade was the growth of the urbanisation low, कौन से डेक में भाई लो था, तो यहाँ पे आपको एवरेज निकालना है फिर बता देना है। What are the percentage of urbanisation in India 1991, sorry 25.7%। उसके अलावा ये भी बीबी एक ऑप्शन था जहां पे आपको ग्राफ दे दिया गया था, ग्राफ से रिलेटेड आंसर लिखना था। ग्राफ था आपका क्या, सेक्टर इनकम, नेशनल इनकम बता रहा था कौन से कौन से सेक्टर में इनकम है एंड, uh, कौन सी पॉपुलेशन एंगेज्ड है। यहाँ पे ग्राफ को देखते हुए name the sector which is mentioned in the graph, कौन सा कौन सा सेक्टर बताया है, तो tertiary, secondary, primary. Next, which sector contributes the highest national income in India, कौन सा income, so that is tertiary. Tertiary सबसे ज्यादा इनकम जनरेट कर रहा है, ठीक है। How much percent of population is engaged in, uh, prime sector in Brazil, कितने परसेंट का, uh, इंगेज है पॉपुलेशन प्राइमरी सेक्टर में, तो दैट इज ऑलमोस्ट कितने परसेंट का इंगेज्ड है, तो यहाँ पे अगर हम देखने जाए प्राइमरी सेक्टर में, तो प्राइमरी ये है, तो यहाँ पे ब्राजील का देखना है, तो ये रहा 10% almost. Okay sorry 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 ये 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 सॉरी सॉरी यहाँ पे ऑलमोस्ट 10%, ठीक है, 10%, ठीक है, जो परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन इंगेज्ड है सेक्टर में, प्राइमरी सेक्टर में ब्राजील में कितना है, तो 10% है।
It's so simple ना, इजी पीजी क्वेश्चन है। उसके बाद क्वेश्चन जो दिया गया है, outline out of the, uh, two countries share primary sector to national, national income is less. कौन सा लेस है भाई? तो नेशनल इनकम कौन सा, किसका लेस है? तो दैट इज ब्राजील। किसका है भाई? तो ब्राजील का। तो Brazil, which country contribute tertiary sector to Indian national income? Indian national income में, टर्शरी सेक्टर में किसका कम है? तो इंडिया। किसका कम है? दैट इज इंडिया। ठीक है, next, in which sector 19% of population of Brazil is engaged? कौन से सेक्टर में, अ, 19% पॉपुलेशन एंगेज्ड है? कौन से सेक्टर में? तो 19% ऑलमोस्ट पॉपुलेशन किस, कौन से सेक्टर में एंगेज्ड है? So that is in the secondary sector. कौन से सेक्टर में एंगेज्ड है? तो that is in the secondary sector. इतना सिंपल क्वेश्चन था। आंसर इन डिटेल, एक मैंने बोला ही था कि इससे क्वेश्चन आता ही आता है। Prepare a question for the field visit in the factory. दूसरा, information coastal region of India, coastal, Brazil के कोस्टल एरियाज के बारे में बताना है। Next, what factor affect the distribution of, uh, population in India? क्या फैक्टर डिस्ट्रीब् अलग अलग इंडिया में जो अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन है स्टेट्स में, उसमें क्या अफेक्ट करता है? इतना इजी क्वेश्चन है, मजा आ गया। एंड जो मेरे को पता है पेपर देखते मुझे वो याद आया जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था, अंत भला तो सब भला। अंत का पेपर ही सबसे झक्कास गया, मस्त झक्कास क्वेश्चन आया है। सो माय डियर स्टूडेंट, जितना बताया है उतना आया है। अगर आप जितने ब-, मेरे मैंने बताया है उनमें से मैं अगर सब कुछ भी हटा दूं बिल्कुल, तो भाई 95% तो बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है, सेम टू सेम। ऑब्जेक्टिव में तो भाई 100%। बस एक शॉर्ट नोट में मुझे लग रहा है कि यहाँ पे जो रिट्रीटिंग मॉनसून है इसको डायरेक्ट मैंने इनडायरेक्टली बताया था, डायरेक्ट नहीं। बाकी पूरा का पूरा मैं अगर 95% मैंने बहुत कम बताया है, स्टूडेंट्स ने मुझे 100% बोला है, 100% मेरे क्लास के बच्चे जो पढ़ रहे हैं। सो आई एम वेरी हैप्पी कि पेपर इतना इजी आया और आप इतना अच्छा रिस्पॉन्स देख रहे हो। सो, अगर अभी तक आपने ये सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दे प्लीज। एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो क्लास अभी आप देख रहे हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रिव्यू पेज करके एक लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जा करके इट्स एन रिक्वेस्ट कि आप उस लिंक पे जा करके अपना प्यारा सा रिव्यू दे दो। हमारे लिए ये मैटर करता है कि आपका रिव्यू आप कितने अच्छे लिखते हो, वो पढ़ करके काफी अच्छा लगता है, ठीक है। तो आई वांट एवरीवन जितने भी बच्चे क्लास में हैं, जिन जो ट्रस्ट करते हैं, प्लीज आई वांट कि आप एक बार रिव्यू पेज पे जाओ, डिस्क्रिप्शन में रिव्यू पेज है, वहां पे अपना रिव्यूज को जरूर लिख दो, अपने रिव्यूज को जरूर लिख दो, ठीक है। ऑल्सो सेकेंड मोड, मोड है रिव्यू लिखने का। आप इंस्टाग्राम अगर यूज करते हो तो देन आप एक प्यारा सा रिव्यू लिख सकते हो आ, हमारे लिए, ठीक है, स्पेशली जो हमने सोशल स्टडी के लिए किया है। And in that you can mention Shubham sir को आप मेंशन कर सकते हो, शुभ अंडरस्कोर झा, एंड uh, मुझे भी आप मेंशन कर सकते हो, दैट इज नीलिमा रॉय अंडरस्कोर, ठीक है। आप हमें टैग कर सकते हो उसमें। मैं यहाँ पे एक बार लिख भी देती हूँ, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ शुभ अंडरस्कोर झा एंड मेरा है नीलिमा रॉय अंडरस्कोर। तो आप हमें टैग भी कर सकते हो अपने रिव्यूज के साथ, ठीक है। एंड मैं सभी रिव्यूज पढ़ूंगी। इस वीडियो के नीचे क्लास एंड होगा, कमेंट में भी आप अपने रिव्यूज को जरूर देना। रिव्यू पेज जो डिस्क्रिप्शन में है उस पर जा करके अपने रिव्यूज को जरूर देना। जो भी बच्चे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर चुके हैं या नहीं किए हो तो कर लो, वहां पे मैं रिव्यूज पेज का फिर से लिंक डाल दूंगी, अपना अपना रिव्यूज को जरूर लिखना। ओके, सो कैसा लगा आज का पेपर एक बार चैट में सभी बच्चे बता दें। आपके याद बहुत आएगी, सही बात है, मुझे भी आएगी, पूरे साल पढ़ाया है भाई। चलो तो एक बार शॉर्ट आउट, शॉर्ट आउट दे दो, ठीक है। S J army, S J army एक बार चैट में सभी बच्चे लिख दे जितने भी देख रहे हैं सेशन को। Everyone thank you so much for trusting to us, ठीक है। एंड आप हमें रिव्यू पेज पे रिव्यू दे सकते हो। ऑल्सो इंस्टाग्राम अगर आप यूज करते हो तो ये हमारा आईडी है, यहाँ पे आप रिव्यूज लिख करके हमें टैग कर सकते हो। ओके, एक बार एसजे आर्मी होना चाहिए चैट में सभी बच्चे। आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है, एसजे आर्मी इन चैट।
चलो तो thank you so much for watching this video. एक बार ये सेशन को लाइक कर दो अगर अभी तक नहीं किया है, एंड अपने दोस्तों तक भी शेयर कर देना। And, uh, all the very best for your future, ठीक है। जो भी बच्चे इलेवेंथ में Science वगैरह लेना चाहते हैं, कॉमर्स लेना चाहते हैं, they can contact to easy learning number, पूरा हेल्प किया जाएगा। ओके, चलो thank you so much, thank you so very much. Okay bye, and please give your review. Take care. अब मजे करो, बहुत अच्छा गया paper, I like it, I like it. चलो बहुत अच्छा लगा ये जान करके। Okay, thank you, thank you.